हेलो एवरीवन, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं एक ऐसा लड्डू जो आपको हर तरह के दर्द से भी छुटकारा दिलाएगा, आपके आंखों की रोशनी बढ़ाएगा और इस सर्द मौसम में सर्दी खांसी जुकाम से भी बचा कर रखेगा। और फ्रेंड्स, इस लड्डू की एक खास बात और ये भी है कि जो लोग डाइट फॉलो करते हैं यानी वेट लॉस करना चाहते हैं या किसी वजह से उन्होंने चीनी और घी को अपने डाइट में बंद कर रखा है, वो भी इस लड्डू को खा सकते हैं, क्योंकि इसको हमने बिना चीनी, बिना गुड़, बिना घी के बनाया है, यानी कि ये है एक शुगर फ्री लड्डू। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज के ये शुगर फ्री लड्डू की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, लड्डू बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है और उसको गैस पर रख दिया है। गैस का फ्लेम लो रखा है और हमने लिया यहाँ पर ये लोटस सीड यानी मखाने, और ये मैंने एक कप लिए हैं और इनको अभी हम लो फ्लेम पे ना भून लेंगे। हमें बिना ऑयल के ही इनको रोस्ट करना है, हल्का हल्का रोस्ट करना है, एकदम क्रिस्पी हो जाएंगे ये, तब तक इनको रोस्ट करना है। और गैस का फ्लेम लो रखना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितना अच्छे से ये रोस्ट हो गए हैं, ये देखिए कितना अच्छे से टूट रहे हैं। बस ऐसा ही हमें इनको रोस्ट करना है। तो बस इसका अभी गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे और फटाफट से इनको एक थाली में निकाल लेंगे एक साइड। तो ये तो हमने रोस्ट कर लिए हैं। अभी लेंगे हम बादाम, वो हमने एक कप लिए थे तो ये हमने आधा कप लिए हैं। तो आधा कप हमने बादाम लिए हैं और इनको भी हम रोस्ट कर लेंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम बीच में आप मीडियम कर सकते हैं, वैसे ज़्यादातर गैस का फ्लेम लो ही रखें। ड्राई फ्रूट्स वगैरह ज़्यादातर लो फ्लेम पे ही भूनने चाहिए। हमें बस हल्का सा इनको रोस्ट करना है ताकि इनकी सेल्फ लाइफ अच्छी हो जाए। तो बादाम को भी हमने रोस्ट कर लिया। ये हमने लिए हैं मेलन सीड, ये भी हमने आधा कप लिए हैं। तो इनको हम कुछ सेकंड के लिए हल्का हल्का रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। बादाम भूनते हुए थोड़ा सा मीडियम कर सकते हो। आधा कप हमने काजू ली हैं। जब थोड़े से ये मेलन सीड रोस्ट हो जाए ना हल्के से, तभी हमें काजू डालनी है, क्योंकि काजू बहुत जल्दी रोस्ट हो जाती है। तो चलिए इन दोनों चीज़ों को भी हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया है। हल्का हल्का ही रोस्ट करना है, ज़्यादा ब्राउन वगैरह नहीं करना है। इनको भी हमने एक अलग थाली या प्लेट में निकाल लें। और अभी हमने लिया है एक कप ड्राई कोकोनट। ये जो ड्राई वाला नारियल होता है ना, उसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। ऐसा ही आप कर लें, कद्दूकस कर लें इसको। और इसको भी बस ऐसे मिक्स करके एक साइड कर दें। और अभी हमने ली है पॉपी सीड्स यानी खसखस, और ये हमने वन फोर्थ कप ली है। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, ये हमें वन फोर्थ कप ही लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है। थोड़ा बहुत कम हो जाए तो चलेगा। इनको भी हम लो फ्लेम पे भून लेंगे, बस कुछ सेकंड ही लगेंगे, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं भूनना है। बस इनका थोड़ा सा मॉइस्चर निकल जाए इतना ही हमें भूनना है। तो देखिए ये भी लगभग भुनी गए हैं, कलर बिल्कुल चेंज ज़्यादा होना नहीं चाहिए इनका, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। तो चलिए अभी गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ कर दिया है। ये अच्छे से रोस्ट हो गए, इनको भी हम अलग थाली में निकाल लेंगे। तो ये देखिए मखाने निकाल लिए, बादाम, काजू और पॉपी सीड्स वगैरह को भी इसी में निकाल देंगे। तो इन सारी चीज़ों को तो हमने रेडी कर लिया है जो रोस्ट करने वाली चीज़ें थी। तो अभी इनका टेम्परेचर थोड़ा नॉर्मल होने देते हैं, तब तक गैस की तरफ चलते हैं फिर से। और जिस कढ़ाई में हमने इन चीज़ों को रोस्ट किया था उसी को लेंगे और उसमें हमने दूध डाल दिया। ये आधा लीटर दूध है, थोड़ा बहुत दूध कम ज़्यादा कर सकते हैं। नॉर्मल दूध है जो पैकेट वाला आता है वही लिया है मैंने, तो आप कोई भी दूध ले सकते हैं। इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। और अभी हमें गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में तो हाई रख ले, हमें इस दूध में बॉईल लाना है, तीन से चार बॉईल लाना है। और जब बॉईल आ जाए तो गैस का फ्लेम आप लो कर दें और इसमें तीन से चार बॉईल आने दें, धीरे धीरे थोड़ा सा पकता रहेगा। तब तक हमारा टेम्परेचर भी कम हो गया होगा ड्राई फ्रूट्स का। और अभी हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो ये हमने आधा कप मूंगफली ली है रोस्टेड। और फ्रेंड्स ये मैंने कच्ची मूंगफली ली थी जिनको मैंने कढ़ाई में डाल के ड्राई रोस्ट कर लिया था और उनका छिलका उतार लिया ठंडा होने के बाद। तो इनको कैसे परफेक्टली भूनना है इसका तरीका मैंने चैनल पर दिया है, वीडियो दिया है, आप चेक कर सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और चलिए अभी हम क्या करेंगे, ग्राइंडिंग जार लिया है और उसमें मैंने ये जो मिक्सचर है ना ये सारा डाल लिया है। सारा नहीं, मतलब थोड़ा-थोड़ा करके डाला है, थोड़ा-थोड़ा डाल के ही हम इसको ग्राइंड करेंगे। और फ्रेंड्स ये मिक्सचर ना हमें मिक्स करके डालना है, थोड़े से बादाम, काजू, मखाने, नारियल, खसखस, सारा सब कुछ मिक्स करके डालना है, एक एक चीज़ अलग-अलग नहीं ग्राइंड करनी। तो पल्स पे हमने इसको ग्राइंड किया, ये देखिए ऐसा दरदरा सा पाउडर बना लेना, बहुत ज़्यादा बारीक ऐसे नहीं पीसना है, दरदरा सा ही करना है। और पल्स पे पीसना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और थोड़ा-थोड़ा करके हमने सारे मिक्सचर को पीस लिया। ये देखिए एक बाउल में इकट्ठा कर लिया है, सारा मिक्सचर हमारा बन गया है। और ये बहुत ही हेल्दी मिक्सचर है, आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, स्मूदी में डाल सकते हैं या दूध में डाल के ले सकते हैं, या फिर इसमें चीनी खांड वगैरह मिला के पंजीरी के जैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसको तो हमने रेडी कर लिया है। और अब लेंगे हम ये आधा कप खजूर, ये सीडलेस खजूर है, इनमें बीज नहीं है बिल्कुल भी। अगर आपके पास बीज वाले हैं तो बीज निकाल लें। और ये मैंने आधा कप लिए हैं, इनकी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप कितना मीठा लेते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो चलिए ये तो ले लिया हमने, अभी वही ग्राइंडिंग जार लेंगे और उसी में इन खजूर को डाल के इनको पीस लेंगे, लुगदी सी बना लेंगे इनका पेस्ट जैसा। फ्रेंड्स इसको पीसते हुए ध्यान रखें कि आपको रुक रुक के पीसना है पल्स पे इसको। और चलिए अभी दूध को भी देख लेते हैं और दूध काफ़ी कम हो गया है, आधा लीटर हमने दूध लिया था, थोड़ा गाढ़ापन आ गया है दूध में। बस ये सब काम करते करते जितना दूध को बॉईल होना होगा ना उतना हो जाएगा। और अभी हम क्या करेंगे, जो हमारा मिक्सचर है उसमें से आधा मिक्सचर इसमें मिक्स करेंगे, एक साथ सारा नहीं डालना है, पहले आधा मिक्सचर डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें और फिर इसको मिक्स कर लें अच्छे से। एक साथ इसमें डाल दोगे ना तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा, गांठें पड़ सकती हैं, बीच-बीच में लम्ब्स आ सकते हैं। थोड़ा सा मिक्स किया, अभी दोबारा से जो बचा था वो भी डाल दिया, मैंने दो बार में ही डाल दिया है और बहुत बढ़िया से मिक्स हो रहा है, कोई गांठें वगैरह नहीं पड़ी। फिर भी एक दो गांठ अगर हो भी जाती है कोई लम्ब्स तो इस तरीके से मिक्स करते हुए और प्रेस करते हुए उसको मिक्स कर लें, बहुत ईजीली मिक्स हो जाएगा।
और अभी हमें गैस का फ्लेम इस टाइम पे लो टू मीडियम रखना है, हाई बिल्कुल नहीं रखना है। जैसे ही ये मसाला डालेंगे उसके बाद लो टू मीडियम ही रखेंगे गैस का फ्लेम। और ये देखिए जैसे जैसे आप मिक्स करते जाएंगे तो ये थोड़ा थिक होता जाएगा और आप इसका टेक्सचर देखना एकदम बदलता चला जाएगा। जैसे लिक्विड लिक्विड लग रहा था ना तो वो एकदम गाढ़ा होता जाएगा। ये देखिए जब ऐसी स्टेज आ जाए तब हम इसमें डाल देंगे अपना खजूर। ये मैंने जो खजूर जो पीसा था ना वो है एकदम लुगदी टाइप का बन गया है और मैंने पल्स पे पीसा था रुक रुक के, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, मैं बार बार बता रही हूँ आपको। तो इसको हमने इसमें मिक्स कर लेना है और बहुत आराम से मिक्स हो जाएगा। आपको लग रहा होगा कि ये कैसे मिक्स होगा, लेकिन जैसे जैसे इसको हीट मिलेगी ना तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा जब गर्म होगा तो ये। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा मिक्स होने लगा। इसको ऐसे प्रेस करते हुए इसको मिक्स कर लें और आप जैसे जैसे इसको मिक्स करेंगे ना तो ये जो हमारा मिक्सचर है ये भी इकट्ठा होने लग जाएगा बहुत ज़्यादा। ये देखिए पैन को छोड़ने लगा है बिल्कुल, थोड़ा बहुत अभी चम्मच पे चिपक रहा है, वो भी धीरे धीरे बंद हो जाएगा चिपकना। तो पैन पे बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है और काफ़ी इकट्ठा हो गया। तो अब हम डालेंगे इसमें इलायची पाउडर, वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर डाला है। आप अगर पसंद करते हो तो डालें, वरना आप स्किप कर सकते हैं। सेकंड चीज़ डाली है मैंने वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर, ये भी आप स्किप कर सकते हैं, पर इन लड्डुओं को मैंने बहुत ही हेल्दी बनाया ताकि ये सर्दी खांसी जुकाम से भी बचा सके, तो इसलिए मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर यूज़ किया। आप भी ज़रूर करें। और अब हम डालेंगे इसमें सौंठ का पाउडर, यानी ड्राई जिंजर पाउडर है ये, और ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, ये भी सर्दी खांसी जुकाम से बचने के लिए है। दोनों चीज़ें बिल्कुल ऑप्शनल है, आप पसंद करते हो तो डालें, वरना आप स्किप कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों से ना बहुत ही हेल्दी हो जाते हैं ये लड्डू। और बढ़िया से इस मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे और ये देखिए कैसे इकट्ठा हो गया, काफ़ी थिक होता जा रहा है। बढ़िया से मिक्स कर लें। और इलायची पाउडर से तो इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है, पर कई लोग इलायची पाउडर को पसंद नहीं करते तो आप स्किप कर सकते हैं। देखिए आप इसको जैसे जैसे मिक्स मिक्स करेंगे ना तो ये चम्मच से भी इसका ये छूटने लग जाएगा जो मिक्सचर चिपक रहा है, और बहुत ही इकट्ठा हो जाएगा। और ये देखिए ये कितना इकट्ठा हो गया, चम्मच पे भी अब ज़्यादा नहीं चिपक रहा है और घी छोड़ दिया इसने साइड्स में। बस जब ऐसा लगे ना तभी गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। और चलिए इसको अभी हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। जब इस मिक्सचर से घी थोड़ा-थोड़ा रिलीज़ होने लगे और चम्मच से भी ये छूटने लगे ना मिक्सचर, तो आप समझ लीजिए ये रेडी है। और इसको अभी हम थोड़ा सा फैला देंगे, हल्का सा ठंडा करना है, ज़्यादा ठंडा बिल्कुल नहीं करना है, थोड़ा सा गरम-गरम में ही इसका हमें लड्डू बनाने हैं। और ये देखिए थोड़ा सा ठंडा हो गया है हाथ लगाने लायक। और अभी हम थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे, जितना बड़ा लड्डू आपको बनाना हो उस हिसाब से आप मिक्सचर ले लें। मैं तो थोड़े छोटे से ही बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं, ठीक है, मीडियम साइज़ के लड्डू हैं। और इस तरीके से आप लड्डू बना लें, इकट्ठा करते जाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये लड्डू बन जाएंगे। और फ्रेंड्स ये देख रहे हो आप कितना आसानी से लड्डू बन रहे हैं। हमने एक बूंद घी भी इसमें यूज़ नहीं किया है, फिर भी देखिए इसमें मेरे हाथों पे कितना ऐसे लग रहा है जैसे घी लगा हुआ है। मैंने कोई घी नहीं लगाया, यहाँ तक कि लड्डू बनाते हुए भी मैंने हाथ में घी नहीं लगाया है। और फिर भी इतना ऑयली ऑयली लग रहा है, क्योंकि जो चीज़ें हमने इसमें यूज़ की हैं उनमें नेचुरल ही उनका ऑयल था और वही उन्होंने रिलीज़ किया है। तो बहुत ही आसानी से लड्डू बन गए हैं और इसी तरीके से हमने अपने सारे लड्डू बना लिए हैं। पिस्ते की कतरन से इसको गार्निश कर दिया है और हमारे sugar free tasty healthy laddu बनकर रेडी हैं। फ्रेंड्स, इसमें हमने जो भी चीज़ें यूज़ की है ना, वो एक से बढ़ के एक है। और ये देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ लड्डू को, कितने सॉफ्ट बने हैं, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएंगे और बहुत ही टेस्टी बने हैं। और फ्रेंड्स, इनको आप अभी सर्दियों के मौसम में तो पंद्रह दिन बाहर भी रख सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स जैसा आपके यहाँ पे टेम्परेचर हो उसके हिसाब से आप इन लड्डुओं को फ्रिज में रखें या बाहर रखें, वो आप देख लें। वैसे पंद्रह दिन ये लड्डू बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। तो सर्दियों में रोज़ सुबह दूध के साथ ये लड्डू खाइए, एक या दो लड्डू लीजिए, आपकी हेल्थ को बहुत फ़ायदा करेंगे। सभी तरह के दर्द से छुटकारा मिलेगा, आंखों की रोशनी बढ़ाएंगे, क्योंकि इसमें जो चीज़ें भी यूज़ की गई हैं वो एक से बढ़ के एक हैं। इनकी क्वालिटीज़ या इनके जो फ़ायदे हैं वो तो मैं आपको क्या बताऊं, आप सबको मालूम ही होगा। और फ्रेंड्स, जो लोग अपनी डाइट से चीनी और घी वगैरह को अवॉइड करते हैं उनके लिए तो ये लड्डू बहुत ही बढ़िया हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। वैसे भी सब कोई भी इस लड्डू को खा, बना के खा सकता है। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताना, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।